कहते हैं बिच्छू का मंत्र न जाने, सांप के बिल में हाथ डाले। वही हाल हो गया पाकिस्तान का। पाकिस्तान को इस बार अपने मूर्खतापूर्ण कार्य के लिए खुद ही पछतावा हो रहा है। इमरान खान सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया था, लेकिन अब डर से वो भी चीन के अपने फैसले को बदल दिया है। आखिर कौन सा फैसला लिया था? वहीं ईरान ने भारत को दे दिया है बड़ा झटका। तो दूसरी तरफ रूस के थिंक टैंक ने रूस को चीन के बारे में ऐसी क्या बात बताई है जिसके बाद रूस ही नहीं भारत भी हो गया है चौकन्ना। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। किसी को भी ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए जिसके बाद उसे अपना मुंह छिपाना पड़े। पाकिस्तान की सरकार ने भी कुछ ऐसा ही काम करा है। चीन के सामने पाकिस्तान की क्या औकात है वह इस घटना के बाद साफ-साफ दिख गई है। वैसे तो इमरान खान सरकार ने जब यह फैसला लिया था तभी तय हो गया था कि वह अपने फैसले को बदलेगा ही बदलेगा, क्योंकि उसमें और पूरे पाकिस्तान में इस वक्त ऐसी हिम्मत नहीं है कि चीन के सामने खड़ा हो सके, जो कि खुद चीन की खैरात पर पल रहा है। बाइट डांस कंपनी के टिकटॉक को भारत के साथ-साथ कुछ देश पहले ही प्रतिबंधित कर चुके हैं। भारत ने सीमा के विवाद के मद्देनजर चीन के कई एप्लीकेशनों पर बैन लगाया और वह आज भी कायम है, लेकिन पाकिस्तान के लिए यह साहस दिखला पाना नामुमकिन है, क्योंकि पाकिस्तान चीन के फेंके हुए टुकड़ों पर पलता है। चीनी कंपनियों को वहां कुछ भी करने की इजाजत है। वैसे आपको बता दें, कुछ वक्त पहले चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के काम में लगे चीनी मजदूरों द्वारा पाकिस्तानी सैनिकों के साथ मारपीट की गई थी। तब भी इमरान खान सरकार और सेना खामोश रही थी। हालांकि काफी कुछ सोचकर बड़ी प्लानिंग के साथ इमरान खान ने चीनी सोशल मीडिया ऐप टिकटॉक पर बैन लगा दिया था, लेकिन सिर्फ 10 दिनों में ही पाकिस्तान सरकार की अक्ल ठिकाने आ गई और उसके बाद उसने यह बैन वापस से हटा लिया है। और अब ऐसा हो गया है कि पाकिस्तान सरकार का कहना है कि सब कुछ ठीक है। पहले उन्हें ऐसा लग रहा था कि जो कंटेंट आ रहे हैं टिकटॉक में वो अनैतिक हैं, जो उनकी संस्कृति के खिलाफ है, लेकिन अब उन्हें यह लग रहा है सब कुछ चंगा है, सब कुछ बढ़िया है। वैसे ये तो महज शुरुआत है, पाकिस्तान को अभी बहुत कुछ झेलना है। चीन ने जिन जिन देशों में अपना बड़ा से बड़ा निवेश करा है, उन सारे देशों की हालत देख लीजिए, चाहे वो अफ्रीका की हालत देख लीजिए, पाकिस्तान की हालत देख लीजिए। क्या ये देश चीन की निवेश से काफी खुशहाल हो गए? अगर ऐसा होता तो पाकिस्तान अमेरिका बन चुका होता या France तो बन ही चुका होता, क्योंकि बहुत ज्यादा निवेश चीन कर रहा है। दिन प्रतिदिन वो कर्ज के जाल में इस तरह डूब गए कि चीन के निवेश ने ही उन्हें निगल लिया है। और अब रूस के थिंक टैंक ने रूस को आगाह किया है। उसने कहा है कि चीन का निवेश एक खतरनाक चाल है, इसके निवेश के जाल में किसी भी देश को नहीं पड़ना चाहिए। रूस जहां-जहां चाहता है कि चीन निवेश करे, वहां चीन निवेश करने से मना कर देता है, यह कहकर कि वहां घनी आबादी नहीं है और चीन को फायदा नहीं होगा। तो रूस के किन क्षेत्रों में निवेश करना चाहता है चीन? खासकर उन क्षेत्रों में जो उसे आर्कटिक क्षेत्र में ताकत प्रदान करेगी, जिससे कि आर्कटिक क्षेत्र में उसका दावा भी मजबूत होगा और उसकी पकड़ भी मजबूत होगी। ऐसे में रूस के थिंक टैंक ने व्लादिमीर पुतिन को समझाया है कि ऐसा कुछ भी करना बहुत ही बुरा होने वाला है, क्योंकि रूस की बहुत सारी कंपनियों पर धीरे-धीरे चीन का कर्ज जाल फैलता जा रहा है और, और ज्यादा अगर चीन निवेश करता है रूस के अंदर, तो बस आप ये समझ लीजिए कि रूस का भी वही हाल होगा जो अफ्रीका और पाकिस्तान जैसे देशों का हुआ है। भले रूस के साथ ऐसा होने में वक्त लग जाए, बाकी देशों की तुलना में देर हो, लेकिन ऐसा हो जरूर जाएगा, क्योंकि धीरे-धीरे चीन अपना निवेश बढ़ाता जा रहा है। ऐसे में रूसी थिंक टैंक ने व्लादिमीर पुतिन को आगाह किया है कि चीन के निवेश के जाल में अब रूस को नहीं फंसना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति और कूटनीति में यह कहा जाता है कि कोई भी देश किसी देश का हमेशा के लिए न तो दुश्मन होता है और न हमेशा के लिए दोस्त होता है। लगभग सारे देश अपने-अपने फायदे देखते हैं और इन सब में अगर कोई चीज है जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है तो वो होती है कूटनीति। ये कूटनीति जहां राजनीतिक और आर्थिक तौर पर फायदा पहुंचाती है, तो वहीं रणनीतिक रूप पर भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस वक्त भारत की भी स्थिति ऐसी ही हो गई है। भारत अमेरिका, इजराइल और ईरान के झगड़े के बीच में फंस चुका है, जिसकी वजह से यह माने कि भारत को भले ही आर्थिक बहुत ज्यादा नुकसान नहीं हो रहा है, लेकिन रणनीतिक रूप से भारत को बड़ा नुकसान हो रहा है। अब भारत के कभी दोस्त रहे ईरान भारत से दूर होता दिखाई दे रहा है और जिसके पीछे दो बड़ी चीजें हैं, एक अमेरिका और दूसरा चीन।
अमेरिका जहां लगातार ईरान पर प्रतिबंध लगाकर बाकी दुनिया के देशों को भी उसकी मदद करने से रोक रहा है और उसकी अर्थव्यवस्था को चौपट कर रहा है, तो वहीं चीन उसे जितनी की जीडीपी है ईरान की, उससे ज्यादा का वह निवेश का लालच दे रहा है। 400 बिलियन का निवेश एक बहुत बड़ा निवेश है, जिसको देखकर ही, हालांकि अभी यह धरातल पे उतरा भी नहीं है, सिर्फ इसकी बातें हुई हैं, लेकिन इसे देखकर ही ईरान का मन बदल गया है। वैसे तो अमेरिका के प्रतिबंध लगाने के बाद भी भारत ईरान से कच्चे तेल का आयात करता रहा था, लेकिन 2019 में कहीं अमेरिका से भारत के रिश्ते और भी ज्यादा खराब ना हो जाए, इस डर से भारत ने भी कच्चे तेल का आयात बंद कर दिया। हालांकि जवाब में ईरान ने भी भारत से बासमती चावल और चाय मंगाना बंद कर दिया। यानी कि धीरे-धीरे व्यापार दोनों देशों के बीच में खत्म होने लगे और यह बात सिर्फ आर्थिक नहीं रही, अब यह बात बढ़कर रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण क्षेत्रों में भी आ गई है। दरअसल अब जैसी खबरें आ रही हैं उससे लग रहा है कि ईरान भारत को अपने उस गैस प्रोजेक्ट से निकालकर बाहर फेंक सकता है जिसके लिए भारत और ईरान दोनों ने मिलकर सपने बुने थे। साथ ही साथ भारत ने 3000 करोड़ इसमें लगा भी दिया था। दरअसल साल 2002 में भारत की कंपनी ओएनजीसी और ईरान की कंपनी ने मिलकर यह तय करा था कि पर्सियन गल्फ के इलाके में गैस भंडारों की खोज की जाएगी और इस क्षेत्र को विकसित किया जाएगा ताकि इसे व्यापार के लिए इस्तेमाल किया जा सके। उस वक्त भारत और ईरान ने मिलकर खोज शुरू कर दी और पर्सियन गल्फ में कुछ ऐसे इलाके भी मिल गए 2008 में, जिसके बाद यह तय किया गया कि अब इस दिशा में आगे बढ़ा जाएगा। लेकिन अब खबर ऐसी आ रही है कि अपनी इस परियोजना से ईरान भारत को बाहर निकाल रहा है। खोज वगैरह हो जाने के बाद जब मलाई खाने का वक्त आया तो ईरान अकेले ही मलाई खाना चाहता है। ईरान ने साफ किया है, इस जगह को विकसित करने का कॉन्ट्रैक्ट ईरान ने अपने निजी कंपनी को दिया है, इसलिए वह ओएनजीसी से यह करार तोड़ सकता है। ऐसे में यह देखा जा रहा है कि ईरान की तरफ से भारत को बड़ा झटका मिला है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को अमेरिका के साथ रहना चाहिए या फिर अमेरिका के खिलाफ जाकर ईरान की मदद करनी चाहिए? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।